हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Radha Agrawal और आज के अपने इस वीडियो में मैं लेकर आई हूं आपके लिए English की book new images, class fifth की English बुक New Images के chapter eight Lucy looks into a wardrobe के Question answers. जैसा कि आप लोगों ने डिमांड की थी कि चैप्टर एक्सप्लेनेशन की वीडियो मैंने डाल रखे हैं, तो काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए थे कि मैं उनके क्वेश्चन आंसर्स भी वीडियो बना के अपलोड करूं। तो मैं इसी सीरीज़ में मैं अब अलग से क्वेश्चन आंसर्स के वीडियो भी अपलोड कर रही हूँ। कल मैंने चैप्टर नाइन के क्वेश्चन आंसर्स अपलोड किए थे और यहाँ पर है आपके लिए Chapter eight के क्वेश्चन आंसर्स। तो फ्रेंड्स, मेरे क्वेश्चन आंसर्स बहुत ही शॉर्ट होते हैं, स्वीट होते हैं और मैं न सिर्फ आपको क्वेश्चन आंसर्स दूंगी बल्कि उन्हें एक्सप्लेन भी करूंगी कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है और आंसर में हमें क्या लिखना है और हमने क्या लिखा है। तो short, sweet and easy language वाले क्वेश्चन आंसर मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग और कौन सी वीडियो या किस तरह के वीडियोस चाहते हैं और आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। तो अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उसके लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर्स सॉल्व करना। तो ये हैं हमारे question answers. Answer these questions हैं फर्स्ट टू फोर्थ, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। उसके बाद है answer these questions with reference to the context. इसमें जो ये लाइन दी हुई है इसी के बारे में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और उसके बाद हैं हमारे थिंक एंड आंसर, यहाँ पर दिए हुए हैं। देखिए नीचे जैसा आप देख रहे हैं, what do you think would follow next in the story one and two, think and answers. तो ये एक्चुअली स्टूडेंट्स या टीचर्स जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, ये ध्यान रखें कि थिंक एंड आंसर्स चैप्टर के बीच में से पूछे हुए नहीं होते हैं, ये बच्चों की हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के लिए होते हैं। तो स्टूडेंट्स खुद इन आंसर्स का क्वेश्चन इन क्वेश्चंस का आंसर देने की कोशिश करें, लेकिन फिर भी एक जो एक सैम्पल आंसर होना चाहिए वो मैं यहाँ पर आपको ज़रूर दूंगी। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Why were the children sent to stay with the professor? बच्चों को प्रोफेसर के साथ रहने के लिए क्यों भेजा गया था? तो जैसा कि आप जानते हैं, एक्चुअली अगर आप चैप्टर एक्सप्लेनेशन का वीडियो देख लेंगे तो आपको क्वेश्चन आंसर समझने में बहुत ही आसानी रहेगी। तो मेरा ये आपसे प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है, सजेशन है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन दोनों में ही मैंने इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन वीडियो का लिंक दे रखा है। आप प्लीज़ वो एक्सप्लेनेशन वीडियो भी ज़रूर देखें, उसके बाद ही ये क्वेश्चन आंसर्स आप करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। या अगर आप जल्दी में हैं, आपको होमवर्क करना है तो ठीक है, पहले क्वेश्चन आंसर लिख लीजिए, लेकिन उसके बाद आप एक बार वो चैप्टर एक्सप्लेनेशन का वीडियो ज़रूर देखिए। तो आइए चलते हैं So the children were sent to stay with the professor, ये लाइन हमने क्वेश्चन में से ही ली है। And then the answer is only due to air raids in London. आप इसमें ड्यूरिंग the war भी लिख सकते थे, but I made it shortest, that's why I written only the children were sent to stay with the professor due to air raids in London. Second question है हमारा, why was Edmund bad tempered on the first night at the professor's house? पहली रात को जब प्रोफेसर के घर पे वो सब बच्चे थे तो जो एडमंड था वो बैड टेम्पर्ड, ख़राब मूड में क्यों था? So the answer is Edmund was bad tempered because he was tired and pretending not to be tired. वो थका हुआ था और जबकि वो ऐसा दिखा रहा था कि मैं तो बिल्कुल थका नहीं हूँ, और इसी वजह से वो परेशान हो रहा था और उसका मूड ख़राब था, जैसा कि वो हमेशा करता था। So question third is what did all the children find in the house? सभी बच्चों ने वहाँ उस घर में क्या पाया? So the children found several unexpected places in the house. कुछ, सेवरल मीन्स कुछ, थोड़े से, काफ़ी सारे, अनएक्सपेक्टेड जिनकी उनको उम्मीद ही नहीं थी, इतने थोड़े अलग से प्लेसेस वहाँ पर उनको हाउस में मिले थे। Question four is what attracted Lucy to the wardrobe and what did she find there? Lucy को वार्डरोब में किस चीज़ ने अट्रैक्ट किया और वहाँ पर उसको क्या मिला? The answer is Lucy was attracted to the wardrobe as she felt it would be worthwhile to try the door. Lucy wardrobe की तरफ इसलिए अट्रैक्ट हुई थी क्योंकि उसे ऐसा महसूस हुआ कि ये वर्थवाइल है, ये आ, अच्छा रहेगा अगर मैं उस डोर को खोलूँगी। And she found long fur coats hanging up there. और उसने वहाँ पर लंबे जो फर कोट्स थे, जो हम विंटर्स में पहनते हैं वो वाले फर कोट्स जो है वो लटकते हुए उसने देखे थे, वहाँ पर अलमीरा में वो टंगे हुए थे। Then A two is answer these questions with reference to the context. यहाँ पर जो लाइनें हैं, जो कॉन्टेक्स्ट दिया वो ये है कि this is going to be a wonderful place for birds. और क्वेश्चन ए है हमारा, who said these words and to whom. तो जब हम चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें है, या जब हमने आप वीडियो देखेंगे या अगर आपने देख लिया है तो आपको पता है कि पीटर सेड, ये वर्ड्स पीटर ने कहे थे एडमंड से। Okay, question B is what was going to be a wonderful place for words birds and why. जो कौन सी जगह थी जो बर्ड्स के लिए बहुत ही वंडरफुल प्लेस होने जा रही थी और क्यों? So the house was going to be a wonderful place for birds. जो घर था वो जिसमें बच्चे रह रहे थे वो एक वंडरफुल प्लेस होने था एक बर्ड्स के लिए। क्यों था? Because it was a large house with long passages and rows of doors leading into empty rooms. क्योंकि एक बहुत ही बड़ा घर था, वहाँ पे लंबे लंबे बरामदे थे और दरवाज़ों की पूरी की पूरी पंक्तियाँ थीं जो कि खाली कमरों में खुलते थे। तो इस तरह की चीज़ें जो है, इस तरह के जो जगहें होती है वो पक्षियों को रहने के लिए बहुत अच्छी लगती हैं, तो इसीलिए ये हमने इसका शॉर्टेस्ट आंसर लिखा है।
Then its C part is describe the place where the speaker and the others were staying. उस जगह को डिस्क्राइब करना है हमको जहाँ पर स्पीकर यानी जो एड पीटर है वो और बाकी सब यानी कि ये चारों बच्चे जहाँ पर रुके हुए थे उस प्लेस को हमें डिस्क्राइब करना है। So it was a large creepy house with several unexpected places. ये काफ़ी बड़ा और क्रीपी, हल्का सा डरावना सा जो लगता है ना वैसा घर था और इसमें काफ़ी सारी अनएक्सपेक्टेड जगहें थी। There were mountains and woods around. उसके चारों तरफ उस जगह के चारों तरफ जो है पहाड़ थे और जंगल थे। With several species of bird and animals, जहाँ पर अलग अलग तरह की जो है बर्ड्स और एनिमल्स की स्पेसीज यानी पक्षियों और पशुओं की बहुत सारी प्रजातियाँ वहाँ पर रहती थी। Now question two, think of ये answer these question with reference to the context का हमारा सेकंड क्वेश्चन है। This must be a simply enormous wardrobe. ये तो वो लाइन है, कॉन्टेक्स्ट है जिसके बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं। और क्वेश्चन ए है, who said these words, what was the speaker talking about in these lines. ये वर्ड्स किसने कहे और जिसने कहे हैं वो किसके बारे में बात कर रहा था जो स्पीकर था। So Lucy they said these words, ये वर्ड्स लूसी ने कहे थे जब वो वार्डरोब के अंदर जा रही थी और एक के बाद एक उसको फर कोट्स की जो हैंगिंग अप रोज़ मिल रही थी, एक रोज़ के बाद सेकंड रो, थर्ड रो, तो उसको देख के उसे लगा कि अरे ये तो बहुत बड़ी वार्डरोब है, इसमें तो कोट ही कोट की कई रोज़ टंगी हुई है, है ना। So Lucy said these words, और वो किसके बारे में बात कर रही थी? She was talking about the rows of fur coats. वो फर कोट्स की जो रोज़ थी वहाँ पर उनके बारे में बात कर रही थी। Question B is, was the wardrobe enormous, what happened next? क्या जो वार्डरोब थी क्या वो इनर्मस थी यानी बहुत बड़ी थी, और इसके बाद क्या हुआ? So yes, the wardrobe was enormous, of course wardrobe जो है वो काफ़ी बड़ी थी। और उसके बाद क्या हुआ? When the rows of long fur coats came to an end, Lucy found herself in the middle of a wood with snow under her feet and snowflakes falling through the air. जब वो लॉन्ग फर के कोट्स की, लंबे लंबे फर कोट्स की जब लाइनें ख़त्म हुई, उसके बाद में लूसी ने अपने आप को कहाँ पे पाया? एक जंगल के बीच में पाया, जहाँ पर उसके पाँव के नीचे स्नो थी और स्नोफ्लेक्स, स्नोफॉल हो रहा था वहाँ पे, हवा से उसके ऊपर स्नोफ्लेक्स गिर रहे थे। तो वो एकदम से ठंडी वाली जगह पर कहीं पर पहुँच गई थी जहाँ पर स्नोफॉल हो रहा था और पहले भी हो चुका था, उसके पाँव के नीचे स्नो थी और एक खुले जंगल में वो पहुँच गई थी। Okay, so now think and answers. What do you think would follow next in the story? आपको क्या लगता है कि इसके बाद स्टोरी में क्या हुआ होगा? तो देखिए, the teachers are also watching the video कि बच्चे अपनी इमेजिनेशन से कई बार बहुत अच्छे अच्छे और वे, वे, वेरी करते हुए आंसर देते हैं, तो आप उनके आंसर्स भी एक्सपेक्ट कर सक एक्सेप्ट कर सकते हैं। आप खुद भी अपना आंसर इसमें लिख सकते हैं, लेकिन मुझे जो लगता है वो मैंने ये आंसर देने की कोशिश की है कि I think Lucy would have gone back to the house and told her siblings about the wardrobe. मुझे लगता है कि जब लूसी वहाँ वुड के वहाँ पहुँच गई थी, उसके बाद उसे ऑब्वियसली अच्छा लगा होगा, तो वो भाग के वापस से वार्डरोब के अंदर गई होगी और उसने अपने सिबलिंग्स को, अपने सभी भाई बहनों को उस वार्डरोब के बारे में बताया होगा और then they all would have gone there and enjoyed a lot. और फिर वो सब मिलके वहाँ पर गए होंगे आइस में, वुड में, स्नो में, और उसके बाद उन्होंने वहाँ पर बहुत ही एंजॉय किया होगा, बहुत मस्ती की होगी। So that is my imagination. You can write your answer according to your imagination. Second question is, have you ever encountered such mysteries in a house? Share it with the class. क्या आपने कभी भी इस टाइप की कोई मिस्ट्री देखी है? आपके साथ ऐसा कभी कुछ हुआ है, किसी घर में कुछ आपको मिस्टीरियस सा मिला हो या ऐसा कुछ अगर हुआ है तो आप अपनी क्लास के साथ शेयर कीजिए। तो आ, मैं ये कहना चाहूँगी कि आ, जब मैंने क्लास में चैप्टर पढ़ाया था तो लाइक जब सारे ऑल सेक्शंस में मैंने पढ़ाया था तो कोई बच्चे ने ये आंसर नहीं दिया कि आ, हाँ मेरे साथ ये मिस्ट्री हुई है, इस टाइप की कुछ भी, because ये मैजिकल थिंग्स हैं जो कि आ, मुझे नहीं लगता कि रियल लाइफ में हो सकती है, ना ही मैंने कभी इस तरह की रियल लाइफ में कोई मिस्ट्री सुनी है या मैंने कभी एक्सपीरियंस की है। तो उसी के बेस पे मैंने आंसर लिखा है कि नो I didn't, नहीं मैंने ऐसी कोई भी मिस्ट्री को एक्सपीरियंस नहीं किया है। And then I have written I think it happens in stories only. मुझे लगता है कि ये केवल स्टोरीज़ में ही होता है। अगेन I am saying ये आंसर्स वेरी कर सकते हैं, थिंक एंड आंसर्स आप अपने हिसाब से इनको लिख सकते हैं। So guys, thank you so much for watching my videos. Please subscribe my channel. Thank you.